जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम profit and loss, लाभ और हानि के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं। एक दुकानदार प्रत्येक पांच वस्तु पर तीन वस्तु मुफ्त दे देता है, यानी पांच वस्तु खरीदोगे तो तीन मुफ्त में मिल जाएंगी, तथा ग्राहक को 20% की छूट देने पर भी, और पांच वस्तु आपने खरीदी, तीन आपको मुफ्त मिल गई, उसके बाद भी 20% की छूट देने पर भी उसे 25% का लाभ होता है। वस्तु के क्रय मूल्य व अंकित मूल्यों का अनुपात ज्ञात कीजिए। अगर आपको ऐसा सवाल दिया जाए कभी कि पांच वस्तु पर तीन वस्तु फ्री मिल रही है या चार वस्तु पर दो वस्तु फ्री मिल रही है, तो ऐसे क्वेश्चन में आप मान लिया करो कि एक वस्तु की कीमत, एक वस्तु की कीमत दस रुपये है। अब आसान हो जाएगा ये सवाल। देखो, एक वस्तु की कीमत दस रुपये है। अब वो क्या कर रहा है दुकानदार के पांच वस्तु अगर कोई ग्राहक खरीद रहा है तो तीन वस्तु उसे मुफ्त में दे रहा है, तो उसका मार्क प्राइस कितना होगा? देखो, पांच खरीदी और तीन उसने मुफ्त में दे दी, तो उसने कितने रुपए की दी? अस्सी रुपए की कीमत वाली उसने उसे ग्राहक को दे दी, अस्सी रुपए कीमत वाली। ये अस्सी रुपए के लिए नहीं, उसने अस्सी रुपए कीमत की वस्तु दी है, क्योंकि पांच खरीदी थी उसने और तीन उसे मुफ्त दे दी, तो आठ दे दी। और मैंने क्या बोला है कि एक वस्तु की कीमत आप दस रुपए मान लो, तो आठ की कितनी हो गई? अस्सी रुपए। लेकिन वो जो ग्राहक था उसने उसे कितने रुपए में, उसने दुकानदार को कितने रुपए दिए होंगे? तो उसने पांच वस्तुओं के रुपए दिए होंगे, क्योंकि तीन तो उसे मुफ्त मिल गई, तो कितने दिए? पचास रुपए दिए। लेकिन फिर क्या बोल रहा है, ग्राहक को बीस परसेंट की छूट और देता है, तो पचास रुपए देने थे, दिए नहीं, देने थे, इस पर भी बीस परसेंट की छूट, तो पचास पे बीस परसेंट की छूट कितनी हो गई? तो बीस परसेंट का ये बना लो, इससे ये कट गए, इससे ये कट गए, यानी दस रुपए की और छूट मिल गई, तो उसे कितने रुपए देने? चालीस रुपए। कितने रुपए देने? चालीस रुपए। यानी पांच वस्तु खरीदी और तीन फ्री मिल गई, फिर उसके बाद भी बीस परसेंट का ऑफ था, तो कित, कितने रुपए देने उसको? मात्र चालीस रुपए। अब वो कह रहा है कि इस चालीस रुपए पर भी उसे पच्चीस परसेंट का लाभ हुआ है, यानी ये सेलिंग प्राइस है, यानी चालीस रुपए में कोई वस्तु बेची गई दुकानदार द्वारा, फिर भी उसे पच्चीस परसेंट का लाभ हुआ, तो उसकी कॉस्ट प्राइस यानी क्रय मूल्य क्या था? तो देखो ये चालीस क्या है, पच्चीस परसेंट लाभ इसमें जुड़ा हुआ है, तो कॉस्ट प्राइस का एक सौ पच्चीस परसेंट चालीस के बराबर होगा, क्योंकि चालीस क्या है, इसमें पच्चीस परसेंट का लाभ जुड़ा हुआ है, तो कॉस्ट प्राइस का एक सौ पच्चीस परसेंट चालीस है। तो अब देखो इसे सॉल्व कर लो, कॉस्ट प्राइस एक सौ पच्चीस परसेंट को लिख सकते हैं एक सौ पच्चीस बटे सौ।
और इसे 25 से पांच बार, इसे चार बार, और बराबर ये 40 के हैं, तो पांच से ये आठ बार, और आठ का गुणा चार में करेंगे तो कितना आया बत्तीस। यानी जो वस्तुएं थी उन पर मार्क प्राइस अस्सी रुपये हो रहा था, जो एक्चुअल में बेची गई वो चालीस रुपये था, और जो उनकी कीमत थी, क्रय मूल्य था, वो बत्तीस रुपये था। अब वो पूछ रहा था कि क्रय मूल्य सीपी और अंकित मूल्य एमपी का अनुपात ज्ञात करो, तो सीपी कितना आया हमारे पास बत्तीस, और ये कितना आया अस्सी। अब इन्हें एक ही संख्या से काट दो, सोलह दूनी बत्तीस, सोलह पंजे अस्सी, तो दो अनुपात पाँच अनुपात है किसका, क्रय मूल्य और मार्क प्राइस का, अंकित मूल्य का। तो दोस्तों उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा पूरी तरह से। अब मैं इसी का एक और बहुत आसान तरीका बता रहा हूं आपको। देखो मैंने आपको पहले वीडियो में बताया था, फिर एक बार बता रहा हूं। हंड्रेड माइनस डिस्काउंट परसेंट का अनुपात हंड्रेड प्लस profit परसेंट, ये होता है सीपी और ये होता है एमपी। अगर हमें सीपी और एमपी का अनुपात निकालना हो और हमें डिस्काउंट और profit दिया हो तो हंड्रेड माइनस डिस्काउंट करते हैं और हंड्रेड प्लस profit करते हैं एमपी के लिए। तो देखो हमें profit तो पता है उसने कितने परसेंट का profit हो रहा है, पच्चीस परसेंट का, पच्चीस परसेंट का profit हो रहा है, तो ये हो जाएगा हंड्रेड प्लस पच्चीस। अब देखो हमें डिस्काउंट वो कितने परसेंट का दे रहा है, डिस्काउंट ट्वेंटी परसेंट का दे रहा है, लेकिन ट्वेंटी का नहीं, वो दे रहा है, बोला कि अस्सी रुपए मार्क प्राइस वाली वस्तुएं हैं, इनका मार्क प्राइस कितना है अस्सी और सेलिंग प्राइस कितना है पचास, और उस पर भी दस परसेंट की बीस परसेंट की छूट है, तो कितने का रह गया वो चालीस का। तो अस्सी से कोई वस्तु चालीस की रह गई तो कितने परसेंट की छूट हुई, कितने रुपए की छूट हुई चालीस की। तो अस्सी पे चालीस की छूट है तो कितना परसेंट बन गया, अस्सी पे चालीस का बनाएंगे तो इससे ये कट गया, इससे ये दो बार और ये पचास बार, यानी पचास परसेंट का डिस्काउंट है। तो यहाँ हो गया हंड्रेड माइनस पचास, तो यहाँ बचे पचास और यहाँ हो गए एक सौ पच्चीस। अब इसे पाँच से काट दो, पाँच दो पाँच एकन पाँच जीरो, पाँच दूनी दस पचम पच्चीस, फिर पाँच से पाँच दूनी दस और पचम पच्चीस, तो कितना आया दो अनुपात पाँच। इस तरह से भी आप कर सकते हो, इस तरह से भी आप रेशियो निकाल सकते हो। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद, जय हिंद।